Hello traders, welcome to our YouTube channel. Traders, market analysis video में आपका स्वागत है। अभी जो मार्केट में मैं व्यू पॉइंट क्रिएट कर रहा हूँ, क्या देखते हुए क्या व्यू पॉइंट बना रहा हूँ वो डिटेल्स मैं आपके साथ एक्सप्लेन करूँगा। देखो कि मार्केट क्या कर रहा है सर, मार्केट का सही ढंग का हम एनालिसिस करेंगे तो यहाँ से नीचे से एक ट्रेड लाइन आ रहा है और कहीं ना कहीं मार्केट इस ट्रेड लाइन के पास आके रुक रहा है। थोड़ा मेरा व्यू पॉइंट यहाँ पे क्या बनेगा सर, मार्केट इस टाइप का यहाँ पे इन पैटर्न क्रिएट करके मार्केट एक अपर साइड रेंज को कंप्लीट करेगा। कहाँ तक आ सकता है सर, ये लेवल्स तक आ सकता है। कौन सा लेवल, बहुत बड़ा मोमेंटम आज एक्सपेक्ट मत करो सर, मेरे हिसाब से इस लेवल्स पे आया है, एक एन पैटर्न क्रिएट करेगा। एन पैटर्न बनते हुए मार्केट एक अपर डायरेक्शनल का मोमेंटम को कंटिन्यू कर सकता है। ठीक है सर। हाँ, डाउन साइड जाना है तो कब जाना है सर, डाउन साइड सर जाना है तो इस लेवल्स का नीचे, ध्यानपूर्वक सुन लीजिए सर, जब तक जब तक 45,000 का नीचे नहीं आ रहा है मार्केट, जब तक मार्केट 45,000 का नीचे नहीं आ रहा है तब तक आपको कोई भी सेल साइड का व्यू नहीं बनाना है। जब तक मार्केट 45,000 का नीचे नहीं आ रहा है तब तक मार्केट के अंदर कोई भी सेल साइड का व्यू नहीं बनाना है। मार्केट 45,000 का नीचे आ जाएगा तभी जाके सेल साइड का व्यू बनाना है। तो ज़्यादा से ज़्यादा व्यू पॉइंट हमारा आज का ये रहेगा। थोड़ा सा हम लोग बुलिश साइड गेम को प्ले करेंगे। मान के चलो 45,000 का नीचे BANK NIFTY आ जाता है तब जाके मैंने सेल साइड का व्यू बनाऊंगा, नहीं तो जब तक मार्केट ऊपर रहेगा, जब तक 45,000 के ऊपर रहेगा तब तक हमारा व्यू पॉइंट जो रहेगा थोड़ा सा बुलिश साइड रहेगा। स्ट्राइक प्राइस सर आज एक्सपायरी है BANK NIFTY का, तो हम लोग 250 अबव, 250 अबव जिस स्ट्राइक प्राइस का वैल्यू 250 अबव पे है उस स्ट्राइक प्राइस पे हम लोग कामकाज करेंगे। ठीक है सर। तो यहाँ पे जाके क्लियर कट व्यू है क्या, यहाँ पे जाके देखोगे ये वाले रेजिस्टेंस जोन है, मार्केट इसको रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पे जाके सपोर्ट सपोर्ट, ये first time second time third time ये पॉइंट पे आया मार्केट, यहाँ पे इस टाइप का इन टाइप का पैटर्न क्रिएट करके एक ऊपर साइड मोमेंटम कर सकता है, इस लेवल्स तक जा सकता है सर। इसका ऊपर एक्सपेक्ट मत करना क्योंकि एक्सपायरी है, यह चीज़ आपको याद करके रखना पड़ेगा। एक्सपायरी है, वन डायरेक्शनल मोमेंटम नहीं आएगा, यहाँ पे जाके थोड़ा सा नीचे आके फिर ऊपर जाएगा, उसके बाद इसी का बीच में जाके क्लोजिंग कर देगा आज। ठीक है, इसी का बीच में जाके क्लोजिंग कर देगा मार्केट। यहाँ से इस टाइप का एन पैटर्न बनते हुए ऊपर जाएगा, इस लेवल्स तक आएगा, यहाँ से जाके फिर रिटर्न आ जाएगा। लेकिन ये चीज़ ध्यान में रखिए सर, यहाँ पे आएगा, आने के बाद फिर रिटर्न आ जाएगा ये। आप ये मत सोचना ये ब्रेकआउट करके ऊपर चला जाएगा, पॉसिबल नहीं है, एक्सपायरी है। ये चीज़ हमेशा याद करके रखिए सर, एक्सपायरी है, ब्रेकआउट करके ऊपर चला जाएगा, ये प्रोबेबिलिटी बहुत कम है सर। वन परसेंट चांसेस है ब्रेकआउट होके ये लेवल्स ब्रेकआउट करके ऊपर जाएगा, मैक्सिमम चांसेस क्या रहता है, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आके एन पैटर्न बनते हुए इस लेवल्स तक आएगा, यहाँ पे जाके फिर यही लेवल्स के आसपास आज का क्लोजिंग कर देगा, ठीक है। तो उसी हिसाब से ऑप्शन में कामकाज करना पड़ेगा, ये चीज़ हमेशा याद करके रखिए सर। डाउन साइड व्यू जब तक 45,000 का नीचे नहीं आ रहा है तब तक पुट साइड में कोई भी पोजीशन नहीं बनाना है। कॉल साइड का व्यू बनाना है, हम भी कॉल साइड का व्यू बना रहे हैं, कॉल साइड का ही मैं ट्रेड लूंगा और मेरा टारगेट रहेगा इस लेवल्स तक। इसके ऊपर टारगेट मैं नहीं देखूंगा क्योंकि एक्सपायरी है, इस लेवल्स पे आएगा, यहाँ पे जाके फिर नीचे आएगा तो यहाँ पे जाके प्रीमियम डीके वगैरह कर देगा। तो ये चीज़ आपको याद करके रखना पड़ेगा। बड़ा मोमेंटम आज नहीं होने वाला है, छोटा मोमेंटम मिलेगा तब भी कितना पॉइंट मोमेंटम हो सकता है, यहाँ पे दो सौ, दो सौ अस्सी पॉइंट का अभी भी स्पेस है, 280 पॉइंट जाने का, तो उसी हिसाब से आप कामकाज कर सकते हो। मैं जो कामकाज करूंगा सर, कॉल साइड का मैं कामकाज करूंगा आज, ठीक है।